नमस्कार, maya's perfect rasoi में आपका स्वागत है। आज हम बनाने जा रहे हैं एकदम खस्ता समोसे। तो इसके लिए मैंने 250 ग्राम मैदा लिया है। इसको हम अच्छे से छान लेंगे। अब 250 ग्राम मैदे में मैंने 4 चम्मच सूजी ली है। इससे हमारे ये समोसे बहुत खस्ता बनेंगे। अब इसको हम छान लेंगे। अब इसमें डालेंगे 1 चम्मच नमक। आप इसमें अजवाइन भी डाल सकते हैं, मैंने इसमें अजवाइन नहीं डाला है। अब इसमें हमें डालना है देसी घी, जो मैंने 4-5 चम्मच, छोटी चम्मच इसमें देसी घी डाल दिया है। अगर हमें अगर ज़रूरत पड़ी तो हम थोड़ा और घी डाल सकते हैं। और इसको हम मैश करेंगे। इसमें ऑयल बिल्कुल भी नहीं डालना है। घी से एकदम खस्ता कुरकुरे एकदम हमारे समोसे बनेंगे। इस तरह से हमें मोइन देना है। ये देखिए, इस तरह से मैदे का ऐसे लड्डू सा बन रहा है। इसका मतलब है कि इसमें परफेक्ट मोइन लगा है। इस तरह का हमें मोइन लगाना है। अब हमें थोड़ा-थोड़ा करके पानी इसमें डालना है, ज़्यादा पानी नहीं डालना है, नहीं तो हमारा ये आटा गिल्ला हो जाएगा। इस तरह से हमें हाथों से मैश करना है और इसको हल्के हल्के हाथों से इस तरह आटा लगा के छोड़ देना है, ज़्यादा नहीं मसलना है इसको। ये देखिए, इस तरह से हमें ये समोसे का आटा लगाना है। अब इसको हम 15-20 मिनट के लिए रेस्ट पे छोड़ देते हैं। अब बनाते हैं इसका मसाला। मैंने बॉईल किए हुए 4 आलू लिए हैं। इसको हम हाथों से इस तरह से इस तरह से तोड़ लेंगे। इसको कद्दूकस बिल्कुल भी नहीं करेंगे। हमें इस तरह मोटा मोटे आलू लेने हैं। अब इसमें डालना है हमने ऑयल 1 बड़ा चम्मच। अब इसमें डालेंगे काली सरसों, 4-5 कड़ी पत्ते। और आधी छोटी चम्मच हमने जीरा डाला है। इसको अच्छे तरह से मिला लेंगे। सबसे पहले हम डालेंगे इसमें आलू, जो हमने मोटे-मोटे इसको हाथों से तोड़ लिया था। इसको अच्छे से करछी से मिक्स करेंगे। गैस का फ्लेम हमें मीडियम में ही रखना है। एक बार तो हाई पर रखेंगे तो आलू चिपकने लग जाएँगे।
इस तरह हमें हिलाते रहना है कि एकदम ये मिक्स हो जाए अच्छी तरह से। अब इसमें डालेंगे हम एक बाउल मटर, ये सफोला मटर है, और तीन चार के लगभग हम डालेंगे इसमें हरी मिर्च जो छोटे छोटे टुकड़ों में कट कर लिया था। अब इसको अच्छे से मिक्स करेंगे इस तरह से फ्रेंड देखिए। अब इसमें डालेंगे सबसे पहले हम लाल मिर्च पाउडर एक चम्मच, आधी छोटी चम्मच हल्दी पाउडर, आधी छोटी चम्मच सौंफ, सौंफ से बहुत अच्छी खुशबू आएगी, एक चम्मच साबुत धनिया, आधी छोटी चम्मच काली मिर्च पाउडर, आधी छोटी चम्मच पिसा हुआ जीरा, ये भुना हुआ जीरा है, इनको अच्छे से पीस लिया था, एक चम्मच गरम मसाला। हमें थोड़ा चटपटा समोसा बनाना है इसलिए मैंने एक चम्मच इसमें गरम मसाला डाला है। अब लास्ट में हम डालेंगे नमक, जो मैंने एक बड़ी चम्मच नमक डाला है, आधी छोटी चम्मच हमने मैदे के आटे में डाला था। अब इसको सबको अच्छी तरह से मिक्स करना है, मसाले की अच्छी तरह सिकाई करनी है एकदम बढ़िया तरीके से, कि अच्छे से जितनी अच्छी हमारे मसाले की सिकाई होगी उतनी ही अच्छा टेस्टी हमारा ये समोसा बनके तैयार होगा। ये एकदम हलवाई स्टाइल से हम बना रहे हैं। अब इसमें हमने डाल दिया है कच्चा धनिया, एक कटोरी ली है कच्चा धनिया की। कच्चा धनिया डालना बहुत ज़रूरी है, इससे ही समोसे में बहुत अच्छी खुशबू आती है। अब इसमें डालेंगे सात आठ काजू जो हमने छोटे छोटे कट कर लिए थे, और थोड़ी हमने किशमिश इसमें डाल दी है। और ये देखिए फ्रेंड्स, कितना अच्छा हमारा ये आलू का मसाला बनके तैयार हो गया है। इस तरह से हमें ये बनाना है। और अब देखते हैं कि हमारा ये आटा तैयार है क्या। ये देखिए फ्रेंड्स, हमारा आटा एकदम परफेक्ट तैयार हो गया है। अब इसकी हम नींबू से भी थोड़ी सी बड़ी हम इसकी बॉल्स बनाएंगे इस तरह से। एक जितनी ही हमें ये बॉल्स बनानी है।
अब इसको ऐसे गोल गोल हथेली से ऐसे करके हम इसे अच्छी तरह से पूड़ी की तरह बेल लेंगे। अब इसको हमने इतनी बड़ी पूड़ी की तरह बेल ली है और ये न ज़्यादा मोटी है, न ज़्यादा पतली बनी है। अब चाकू से इनको हमने बीच में से कट कर लिया है और एक किनारे पे हमने पानी लगाया है और दूसरे किनारे को हम इसे अच्छी तरह चिपका देंगे। हमें अच्छी तरह से चिपकाना है कि ये फ्राई होगी तब ये निकलेगा नहीं। अब इसमें हम डालेंगे ये फीलिंग जो हमने बनाई है। इसको आराम से एकदम जो नाप से आती है इतनी डालनी है, एक्स्ट्रा बिल्कुल भी नहीं डालनी है, नहीं तो समोसा ऑयल में जाते ही जाते ही फट जाएगा। ये देखिए फ्रेंड्स, इस तरह से हमें पानी लगाना है और फिर दोनों किनारे को अच्छी तरह ऐसे चिपका देना है। इस तरह से अंगुलियों से थोड़ी जोर लगा के हमें ये दबाना है। ये देखिए फ्रेंड्स, हमारा ये समोसा बनके एकदम परफेक्टली तैयार हो गया है। हम दूसरा समोसा भी बनाते हैं इस तरह से ही। ये देखिए एकदम आसान तरीके से हमारा ये समोसा बन जाएगा। इस तरीके से आप समोसा बनाएंगे तो ना तो ये फटेगा और बहुत अच्छा ये दिखेगा भी। इस तरीके से बनाएंगे और एकदम आसान तरीके से बनने वाला ये समोसा है। ये देखिए फ्रेंड्स, इस तरह से हमें ये करना है। इस तरह से एक एक करके हम सारे समोसे बना लेंगे। ये देखिए हमने बना लिए हैं सारे समोसे। अब हमने कढ़ाई में ऑयल डाल दिया है और ये एकदम गर्म हो गया है। अब गैस का फ्लेम हमें एकदम मीडियम में करना है जब हम इसमें समोसा डालेंगे। इस तरह से गैस का फ्लेम हमें अब मीडियम में रखना है। ये धीरे धीरे इसकी सिकाई होगी तो ये एकदम क्रंची बनेंगे, एकदम एकदम खस्ता हमारे ये समोसा बनके तैयार होंगे। एकदम मार्केट जैसे वाले जैसे हमारे समोसे घर पे ही तैयार होंगे। आप इस तरह से घर पे ज़रूर ट्राई कर देखना फ्रेंड्स। ये देखिए इतना अच्छा हमारा ये कलर आया है समोसे का, ब्राउन ब्राउन।
अब इसको हम एक डेढ़ मिनट के लिए छोड़ देंगे, वापस उलट देंगे। ये देखिए कितना अच्छा हमारे समोसे का कलर आया है और ये बिल्कुल भी फटे नहीं है। एकदम बढ़िया तरीके से हमारे समोसे बनके तैयार हो गए हैं। ये देखिए, ये कम से कम पाँच सात मिनट लगते हैं बनाने में, तेल में फ्राई होने के लिए। ये देखिए हमारा समोसा बनके तैयार हो गया है। ये देखिए कितना अच्छा हमारा ये समोसा बनके तैयार हुआ है, कितना अच्छा कलर आया है। ये देखिए फ्रेंड्स, आपको हम ये समोसा तोड़ के भी दिखाते हैं। ये देखिए कितने खस्ता हमारे समोसे बने हैं। इस तरह से आप भी घर पे ट्राई करना फ्रेंड्स। आपको हमारा वीडियो कैसा लगा लाइक शेयर कमेंट जरूर करना। जिस किसी ने हमारे चैनल सब्सक्राइब नहीं किया वो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you, bye bye.